आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप Proxy IPs बाय कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी कंट्री की हो, यूएसए की, यूके की, कनाडा की, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, किसी की भी कंट्री की भी आपको ip चाहिए तो आप कैसे बाय कर सकते हैं। ip आपको क्यों चाहिए होती है? अगर आप Amazon अकाउंट्स रन करते हैं, अगर आप एटसी के ऊपर अकाउंट्स रन करते हैं, Ebay अकाउंट्स को मैनेज करते हैं, तो उसके लिए आपको VPS लगाना पड़ता है। उसकी बजाय अगर आप अपनी proxy बाय करते हैं और उसको अपने किसी ब्राउजर के अंदर अटैच करके और उस ip को एक्सेस करते हैं और उस ब्राउजर से आप अपने अकाउंट्स को मैनेज करते हैं, चाहे वो Amazon, एटसी, Ebay का अकाउंट्स हो या बैंक अकाउंट्स हो जो बाहर के हम बनाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में अक्सर चीज़ें वर्क नहीं करती तो हमें उसके लिए VPS यूज़ करना पड़ता है। तो उसके लिए बेस्ट सोल्यूशन जो है वो यही है कि proxy आप बाय करें। और मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप बाय कर सकते हैं, कहां से बाय करेंगे, बेस्ट रिलायबल वेबसाइट कौन सी है, क्योंकि इस मार्केट के अंदर बहुत स्कैम्स होते हैं और बहुत सारी वेबसाइट्स फ्रॉड करती हैं। तो उनसे बचने के लिए अक्सर मुझसे लोग क्वेश्चन करते हैं कि भाई बेस्ट वेबसाइट कौन सी है जहां से हम अपनी proxy बाय कर सकते हैं। अगर आप TikTok अकाउंट्स मैनेज करना चाहते हैं, जो आजकल मोनेटाइजेशन के चक्कर चल रहे हैं ना पाकिस्तान के अंदर, लोग मोनेटाइज TikTok अकाउंट लेना चाहते हैं या बनाना चाहते हैं, जो क्योंकि कुछ ही कंट्रीज़ के अंदर TikTok मोनेटाइजेशन या वो प्रोग्राम बीटा जो है वो मौजूद है, तो उन्हीं कंट्रीज़ के वो TikTok अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो उसका एक ये भी सोल्यूशन है कि आप VPS से उन कंट्रीज़ के अकाउंट्स बनाएं और उसको फिर आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ से, और फिर वो मोनेटाइज भी हो जाता है। तो किसी भी काम के लिए अगर आपको VPS चाहिए या फिर RDP टाइप आपको कुछ सेटअप करना है, तो ये एक बेस्ट सोल्यूशन है जो आज मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बिगनर फ्रेंडली ये गाइड होगी और मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कैसे आप ip बाय कर सकते हैं, उसको सेटअप कर सकते हैं। अच्छा देखो, मैं जो आपको ip बताने वाला हूँ ना, पहले आपने ip बाय करनी होती है। ip की डिटेल्स आपको मिल जाती हैं, यानी यूजर नेम एंड पासवर्ड। ये एक प्राइवेट ip होती है जिसको सिर्फ आप ही एक्सेस कर रहे होते हैं, यानी उस ब्राउजर को अगर आप लेट से यूएसए की ip बाय करते हैं और यूएसए की डिटेल्स आपको उसका ip की मिल जाती है, उस ip को आप एक्सेस करते हैं यूजर नेम और पासवर्ड से, तो सिर्फ आप ही कर रहे होते हैं। वो एक स्टैटिक ip आपको मिल जाती है उस कंट्री की, उस कंट्री का ब्राउज़र आपको मिल जाता है, उसमें फिर आप जो भी अकाउंट्स मैनेज करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ईजी प्रोसेस है और सबसे ज़्यादा सेफ है एंड अफोर्डेबल भी है। तो सबसे पहला काम जो आपने करना है वो ये है कि ip को आपने बाय करना है। तो मैं अब कहाँ से ip बाय करता हूँ, ये है Proxy Seller, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपने आ जाना है। इसका लिंक मैं नीचे आपको डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसी पर आपने क्लिक करना है, क्योंकि बहुत सारे इसमें फेक वेबसाइट्स भी बने होते हैं। तो मेक श्योर कि आप ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करें, आप सीधा इसी पेज के ऊपर लैंड करेंगे। ये जो पेज है यहाँ से आप IPs वगैरह बाय कर सकते हैं। तो यहाँ ज़बरदस्त हर किस्म की IPs मौजूद हैं, यहाँ टाइप्स आप देख सकते हैं किस किस टाइप्स की IPs मौजूद हैं। यहाँ पे टॉप में मेन्यू में इन्होंने डाली हुई हैं। हमें ये ip चाहिए, Proxy ip वर्जन 4। इसमें यूरोप है, एशिया है, अफ्रीका है, उसके बाद नॉर्थ अमेरिका, किसी भी कंट्री की आपको ip चाहिए तो आप बाय कर सकते हैं। हमें अक्सर यूनाइटेड स्टेट्स, ऑस्ट्रेलिया या यूके की चाहिए होती हैं, तो वो यहाँ पे मौजूद है। यूके की लेट से हमें बाय करनी है तो यहाँ पे यूरोप के अंदर आएंगे, और इंग्लैंड मौजूद है। अगर आप यूएसए से एलएलसी रन करते हैं अपनी या वहाँ के आपके अकाउंट्स हैं तो फिर आप यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका के अंदर आएंगे तो यहाँ यूएसए मौजूद है, कनाडा भी है, मैक्सिको भी है, तो सारे ऑलमोस्ट कंट्रीज़ मौजूद हैं। आपको किसी के ऊपर भी जाना तो आप जा सकते हैं। मैं लेट से जाता हूँ यूरोप, इंग्लैंड पे क्लिक करते हैं। जो करंटली मैं इंग्लैंड की रन कर रहा था वो एक्सपायर होने वाली है, ऑलमोस्ट हो चुकी है। मैंने उसको रिन्यू नहीं किया क्योंकि मैं चाह रहा था कि आपके साथ शेयर करूँ कैसे बाय करना है। यहाँ पे क्वान्टिटी फाइव आई चाहिए, टेन चाहिए, पच्चीस, पचास, जितनी चाहिए आप कर सकते हैं। मुझे एक ही चाहिए होती है तो मैं यहाँ पे फर्स्ट पे जाता हूँ। प्राइस इसकी बहुत ही अफोर्डेबल है और मैक्सिमम जो मार्केट के अंदर इस वक्त वेबसाइट्स हैं ना जो ip आपको प्रोवाइड करती हैं वो ऑलमोस्ट फ्रॉड है कसम से। मैंने बहुत सारी ट्राई की हैं इससे पहले, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से तकरीबन मैं ये यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इसमें कोई मसला नहीं आया। बेस्ट वेबसाइट है और रेट्स इनके बहुत ही कमाल के हैं। तो एक ही ip मैंने यहाँ से ली, बाय पे क्लिक करें। अच्छा, यहाँ पे ये ऑर्डर फॉर्म आ गया। अब यहाँ पे कुछ डिटेल्स आपने देनी है, लोकेशन इंग्लैंड, आगे पर्पस ऑफ यूज़ आप कुछ भी कर सकते हैं, अकाउंट मैं लिख देता हूँ या अकाउंट मैनेजमेंट आप कुछ भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब कितने महीने के लिए चाहिए आपको? एक महीने के लिए, दो वीक्स के लिए भी आप ले सकते हैं अगर बजट कम है, कुछ टाइम के लिए आपको कोई काम करना है तो उसके लिए चाहिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा छः महीने से साल तक के लिए, क्योंकि अगर आपने कंसिस्टेंटली अकाउंट्स को मैनेज करना होता है तो लंबी लेंगे तो आपको रेट्स भी अच्छे मिलेंगे और कम लेंगे तो ज़्यादा रेट्स थोड़े ज़्यादा मिलेंगे। तो छः महीने या साल के लिए आप सेलेक्ट करें। मैंने लेट से सिक्स मंथ्स किया और क्वान्टिटी आपको वन ही चाहिए। ऑथेंटिकेशन आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड चाहिए, तो हमें इस ip को एक्सेस करने के लिए यूज़र नेम एंड पासवर्ड की ज़रूरत है। यहाँ टिक रखेंगे, अपना यहाँ पे ईमेल डालेंगे जिस ईमेल के थ्रू आप अकाउंट बनाना चाहते हैं अपना। यहाँ से पेमेंट मेथड पेपैल से भी आप पे कर सकते हैं या फिर वीज़ा मास्टर कार्ड से भी। मैं वीज़ा मास्टर कार्ड कर लेता हूँ। रिडीम कोड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैंने कोड भी डाल दिया, अगर आप वो एंटर कर देते हैं AFTAB15 तो आपको देखें मज़ीद डिस्काउंट मिल गया। कितना? पंद्रह परसेंट जनाब। इसको मैं अगर ख़त्म करता हूँ तो देखें सत्ताईस डॉलर्स, और इसमें मैं अगर अपना कूपन कोड डालता हूँ तो ट्वेंटी थ्री डॉलर्स। तो अच्छा खासा आपको डिस्काउंट मिल रहा है। वो कोड भी आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, मैं सबमिट ऑर्डर पे क्लिक करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे आपने देख लेना है, कंफर्म कर लेना अपनी ईमेल एंड कंट्री, और आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। फिर यहाँ पे अपने कार्ड डिटेल्स डालनी है जिस कार्ड से आप पे करना चाहते हैं। तो मैंने एंटर कर दिया मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड, कोई भी आपके बैंक का कार्ड है तो चलेगा। पे पे क्लिक करते हैं और आपकी पेमेंट हो जाएगी और ये ip आपको असाइन हो जाएगी। ओके जी, तो पेमेंट हो गई है। यहाँ पे देखें thank you for your payment. कुछ ही मिनट के अंदर, एक दो मिनट के अंदर आपको ये ip डिटेल्स भेज देते हैं आपकी ईमेल के ऊपर भी। जो ईमेल आपने एंटर की थी उसके ऊपर आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। ठीक है, नहीं भी मिलती तो आप उन्हें अपने अकाउंट के अंदर देख सकते हैं। यानी यहाँ पे ऊपर आप अपने अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, ऑर्डर्स, यहाँ पे सारी आपकी ip शो हो जाएंगी। जैसे यहाँ पे देखें, ये जो हमने अभी बाय किया है वो मेरी ip यहाँ पे मौजूद है। ये इंग्लैंड की एक हमारी एक्सपायर हो रही थी तो मैंने कहा इसको जाने देते हैं और एक नई बाय करते हैं आपके लिए। तो अब ये हमने बाय कर लिया ip। इसकी डिटेल्स आपको ईमेल पर भी मिल जाएंगी, पोर्ट वगैरह, यूज़र नेम, पासवर्ड वगैरह। लेकिन अगर आप यहाँ से भी लेना चाहते हैं तो आप इस क्वेश्चन मार्क पे हवर करेंगे। जैसे ही आप हवर करते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको मिल गई। अब इनमें से जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर सबसे टॉप में जो आपको पोर्ट दिख रही है ना, एच port, इसको आप कॉपी करके अपने पास सेव कर लें, ठीक है। फिर नंबर थ्री पे जो आपको लॉगिन दिख रहा है, ये लॉगिन आप सेव कर लें। एंड नंबर फोर पे आपको पासवर्ड दिख रहा है, ये पासवर्ड सेव कर लें। बस ये तीन चीज़ें सेव करनी है आपने इस ip की डिटेल्स में से, और ip खुद को भी आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये जो ip हमने बाई किया है इसको भी कॉपी। तो चार चीज़ें आपने अपने पास सेव कर ली, ठीक हो गया। ये ip address, वो जो पोर्ट है वो टॉप वाली, उसके बाद लॉगिन एंड पासवर्ड, ठीक है। ये चारों चीज़ें अपने पास सेव रखें नोटपैड में। ip हमने बाय कर ली, अब इसको एक्सेस करने का टाइम आ चुका है जनाब। इसको आप एक्सेस कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो ठीक है, कुछ ब्राउजर्स ऐसे होते हैं या कुछ ऐप्स मार्केट के अंदर मौजूद हैं जो आपको अलाउ करते हैं कि आप उनमें अपनी कस्टम ip लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो उनमें से एक पॉपुलर ब्राउज़र जो है वो है गो लॉगिन। गो लॉगिन मेरा फेवरेट है क्योंकि बहुत ही ईजी टू यूज़ है, बिगनर फ्रेंडली है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा इसका नहीं देना आपने। जस्ट आपने ip बाय करनी है और इस गो लॉगिन के अंदर लगा के आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो गो लॉगिन के ऊपर आप आएंगे। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसका सारा प्रोसेस बता देता हूँ। बड़े मेरे सब्सक्राइबर्स को इसकी कन्फ्यूजन है क्योंकि मैंने इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोस की हैं, तो वो लोग पूछते हैं कि भाई इसमें ये मसला आ रहा है, वो मसला आ रहा है। तो कोई मसला नहीं है यार, मैं डेढ़ साल से यूज़ करूँ, मुझे कोई मसला नहीं आया और आप ऐसे ही फंसे हुए हो। आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने यहाँ साइन इन पे क्लिक करना। मैं स्टेप बाय स्टेप दोबारा आपको सारा प्रोसेस बता रहा हूँ, ठीक है। गो लॉगिन में आके साइन अप करना है। आपके पास अकाउंट नहीं है तो आपने यहाँ पे क्रिएट करना है, तो लॉगिन कर लें, ठीक है। मोस्टली जो नए बंदे होंगे उनके पास नहीं होगा, तो I don't have an account पे क्लिक करेंगे और आप जनाब यहाँ पे अपनी फिल करेंगे डिटेल्स, ईमेल पासवर्ड डालें, साइन अप करें। आगे कुछ ये प्रोसेस आपको बताएगा, आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब वो मैं नहीं बताऊंगा, जैसे फेसबुक के आप करते हैं अकाउंट, इंस्टाग्राम का करते हैं और TikTok का तो कर ही लेते हैं, तो उसी तरह सेम आपने इसका भी करना है। बस आपने जब अकाउंट क्रिएट कर लिया तो आपने उसमें लॉगिन करना है। मैं अब ऑलरेडी मेरा ऑफकोर्स अकाउंट है तो मैं उसमें लॉगिन करूंगा। मैं लॉगिन पे क्लिक किया और मैं यहाँ पे अपना ईमेल पासवर्ड डालता हूँ। ये मैंने डाल दिया और लॉगिन पे क्लिक करते हैं। मुझे एक कोड आया होगा मेरे फ़ोन पर, कोड मैंने डाल दिया और यहाँ पे गो लॉगिन पे क्लिक करते हैं और आप अपने अकाउंट के अंदर पहुँच जाएंगे, ठीक है। गो लॉगिन का सबसे पहली चीज़ अकाउंट बनाना है, ठीक है। अब मेरी यहाँ पे एक प्रोफाइल दिख रही है जो कि यूएसए की है, आपका यहाँ पे कुछ नहीं दिखेगा और ना ही दिखना चाहिए। अगर आपका न्यू अकाउंट है, यहाँ जो भी डिटेल, यहाँ पे जो भी प्रोफाइल्स आपको दिख रही हैं सबको डिलीट कर दें, कोई ज़रूरत नहीं है उनकी। यानी आपने न्यू अकाउंट बनाया और यहाँ पे तीन चार प्रोफाइल्स दिख रही हैं तो उनको डिलीट कर दें, ठीक है। कैसे डिलीट करना है, सबको इस तरह से सेलेक्ट करें जैसे मैंने इसको किया। ऊपर आपको डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करें, उन सबको डिलीट कर दें, ठीक है। क्योंकि फ्री जो गो लॉगिन है ये आपको तीन प्रोफाइल्स ही अलाउ करता है और ये पहले से ही अगर बनी होगी तीन चार प्रोफाइल्स तो फिर आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे, आपको एरर आ जाएगा। तो एरर से बचने के लिए सारी प्रोफाइल्स को डिलीट कर दें जो पहले से बनी हुई हैं। अब आपका ये खाली है बिल्कुल, अब आप अपनी न्यू प्रोफाइल बना सकते हैं। अब कुछ लोगों को मसला आता है कि भाई ये गो लॉगिन पैसे मांग रहा है और ये कहते हैं कि भाई प्लान पिक करें, तो प्लान आपको पिक करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं अपने ब्राउज़र में गो लॉगिन के अकाउंट के अंदर मौजूद है ना, यहाँ पर क्लिक करें और आपने क्लिक करना है सेटिंग्स। सेटिंग्स के ऊपर आप आ जाएंगे। यहाँ से आपने जनाब बिलिंग एंड प्लान्स के ऊपर आना है।
और यहाँ पे चेंज प्लान पे क्लिक करें। एंड चेंज प्लान के अंदर आने के बाद ये सारे प्लान्स इनके आपको शो हो जाएंगे। ये सारे इनके जो है वो बिजनेस प्लान्स है। तो सबसे आप नीचे आएंगे ना तो ये एंड में इन्होंने रखा हुआ है, बहुत चालाक है ये कसम से, सबसे एंड में फ्री प्लान रखा हुआ है ताकि हमारी कुछ सेल आ जाए। तो आपने क्या करना है, इस फ्री प्लान को क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे डन, आपका फ्री प्लान सेलेक्ट हो जाएगा। और फ्री प्लान के अंदर ही काफ़ी सारी चीज़ें मौजूद हैं। जैसे यहाँ पे आप देखें थ्री ब्राउजिंग प्रोफाइल्स आप यूज़ कर सकते हैं। तीन ब्राउजिंग प्रोफाइल अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको कोई पैसा नहीं देना। अब गो लॉगिन आपका बिल्कुल रेडी है, इसमें आप ip लगाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो अब आपने क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना अपने ब्राउज़र के अंदर। आप ऐप यूज़ करेंगे तो मज़ा आएगा आपको, ब्राउज़र में यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसका ऐप डाउनलोड करते हैं, तो आपने डाउनलोड पर क्लिक करना है, डन हो गया जी। जैसे ही आप गो लॉगिन को डाउनलोड करते हैं और इसकी एक एक्जी फाइल डाउनलोड हो जाती है जो इसकी सेटअप फाइल होती है, तो उसको आपने सिंपली इंस्टॉल करना है अपने कंप्यूटर के अंदर। उसको इंस्टॉल पे क्लिक करें, राइट क्लिक करके रन एज एन एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे और ये गो लॉगिन आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। गो लॉगिन को ओपन करना है सीधा आपने। ये गो लॉगिन को जैसे मैंने ओपन किया तो ये हमारा ओपन हो चुका है। अब I already have an account, ज़ाहिर है हमने ब्राउज़र के अंदर अकाउंट बना लिया तो उसी अकाउंट को आपने लॉगिन करना है और लॉगिन डिटेल्स आप ईमेल पासवर्ड डालेंगे, आप अपने अकाउंट के अंदर आ चुके हैं। ये हम अपने अकाउंट के अंदर हैं। अब गो लॉगिन हमारा बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हमें अपनी ip लगानी है, ठीक है। तो आपने ऐड प्रोफाइल पे क्लिक करना है, यानी हमने न्यू प्रोफाइल एक ऐड करनी है, ठीक है। और यहाँ आने के बाद आपने proxy पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपने क्लिक करना है योर proxy और यहाँ पे H T T P proxy रखना है, यहाँ पे ip address. जो मैंने आपको कहा था ip address आप कॉपी करें, वो आपने यहाँ पे एंटर करना है। पोर्ट मैंने आपको कही थी, पोर्ट जो सबसे टॉप में थी डिटेल्स में, वो आपने यहाँ पे पेस्ट कर देनी है। एंड यहाँ पे लॉगिन जो मैंने कहा था आपको कॉपी करने को, वो आपने पेस्ट कर देना है। नीचे आने के बाद पासवर्ड आपने पेस्ट करना है, चेक proxy पे क्लिक करना है, ये आपको बताएगा proxy बिल्कुल एक्टिव है और चल रही है। आपने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है और ये प्रोफाइल आपकी ऐड हो जाएगी। एक प्रोफाइल ऐड हो चुकी है और अब आप रेडी हैं जनाब यूके जाने के लिए। तो जिस कंट्री की भी आपने ली होगी proxy वो आपकी बिल्कुल रेडी है। आपने रन पे क्लिक करना है और ये ब्राउज़र आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आप जनाब पहुंच चुके हैं सीधा यूके के अंदर और वहां से आप अपने जितने भी अकाउंट्स हैं उनको मैनेज कर सकते हैं। जैसे ये मेरा ब्राउज़र ओपन हो चुका है, ये हमें बता रहा है कि आप इस वक्त यूके के अंदर मौजूद हैं। जहां की भी यूके के अंदर आपने ip आपको असाइन हुई होगी तो ये आपको वहां से बताएगा। अब यहाँ पे मैं कुछ भी कर सकता हूँ। अब इस ब्राउज़र के अंदर मैं Amazon का अकाउंट बनाऊँ, स्ट्राइप बना लूँ, मैं मरकरी बना लूँ, मैं पेयोनीर का बनाऊँ, शॉपिफाई, जो भी आपने काम करना है, TikTok बनाना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं ईजिली। फेसबुक के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। फेसबुक अकाउंट्स को मैनेज करने के लिए best VPS solution जो है वो ये है। आप बजाय इसके कि आप वो RDP यूज़ करें, वो बड़े ही बेकार किस्म के होते हैं, क्योंकि RDP वहीं का ही कंप्यूटर होता है जिसको आप एक्सेस कर रहे होते हैं रिमोटली यहाँ से, तो उसी की रैम को एक दो जी बी जो आपको मिलती है वही आप यूज़ कर रहे होते हैं। रिसोर्सेज उसके बिल्कुल बेकार होते हैं और स्पीड उसकी बहुत ही स्लो होती है। लेकिन गो लॉगिन में फ़ायदा आपको क्या है कि ये आपके रिसोर्सेज यूज़ कर रहा है, यानी आपके कंप्यूटर की ये नीचे जितनी भी रैम है ना वो यूज़ हो रही है। आपका अगर कोई ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, आपका जो प्रोसेसर है वो यूज़ हो रहा है, तो स्पीड आपको वैसी ही मिलती है जैसी आपके नॉर्मल गूगल क्रोम ब्राउज़र के अंदर मिलती है। तो स्पीड आपको बहुत ही मस्त मिलने वाली है इसके साथ। तो ये आपके लिए एक तो रिलायबल है, अफोर्डेबल है, स्पीड भी बेस्ट है और जनाब ये बेस्ट सोल्यूशन है आपके लिए। बजाय इसके आप VPS के ऊपर जाएं या वो RDP जो होता है उसमें एक तो मसला है कि वो महंगा बहुत है, तकरीबन कुछ थर्टी डॉलर्स में आपको मिलता है उसकी एक मंथली सब्सक्रिप्शन जो आप हर महीने देनी होती है। लेकिन इसमें क्या तीन महीने की ip लें, तीन महीने फुल मज़े करें, उसके बाद आप दोबारा से उसे रिन्यू कर लें, उसी ip को आपने रिन्यू रखना है और ये आपका चलता रहेगा सिस्टम और इसमें आप अपने अकाउंट्स को मैनेज कर सकते हैं। बाकी अभी भी कोई सवाल है तो आप नीचे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगा ज़रूर। और ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे आप बता सकते हैं कमेंट्स में। इस वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इसी तरह के टॉपिक्स के ऊपर बात करते रहते हैं। ऑनलाइन बिजनेस, एफिलिएट मार्केटिंग और डिजिटल मार्केटिंग, इन सारी चीज़ों को हम कवर करते हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मेरी रेगुलर वीडियोज़ आप देख सकें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।